मैं नहीं समझता कि इंडिया में कोई शायद अफरीदी हैं वहाँ पे शायद अफरीदी एक ही है और वो एक ही रहेगा और यह आपकी भूल है कि जिस तरह बोला गया कि शायद अफरीदी ग्राउंड छोड़के भागे नहीं शायद अफरीदी कभी भी ग्राउंड छोड़क में नहीं है हाँ ये बात तो है लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरह उन्हें ने क्रिकेट खेली है तो मेरे खेल में इस्पेशली जो इंडिया के टीम है वैसी उनसे भागती थी तो इंशालला तला भी अगर शायद अफ्रीदी प्रोग्राम में आ जाते हैं तो मेरे खेल इंग्लेंड की वो पूरी सीरीज क्यले इंग्लेंड के टैस्सीरी हैं वैंको बेलन्ड को बैकप प्रॉब्लम हुआ उसके बाद भी वो मैच्श खेले जब एक जब एक play अपने मुल्क के लिए इंग्लेंड के सीरीज क्यिस खेल सकता है तो रूब उसको ये पता है कि इतन पारी रह सकता है चितनी विराट को लिए कि अपनी जगा होती है बाकी यह यह यही परग है जो दो टेस्ट माच खेले हैं वो और बनाने वाले के बारे में नहीं आप और हमारे मुल्क में यही परग है कि आपके यह पर एक टेस्ट माच वाला खेलने माला भी कुछ भी बोल सकता है नहीं कि परदी बात तो रह से दिये क्योंकि अगर आप इंडिया का शेडियूल देखें और पाकिसान का शेडियूल देखें वो अमने चेंपिन ट्रॉफ किसको किस से कमपार करें लिए कि क्रिकेट में कोई एक्सक्यूस नहीं है चाहे कि अची परफोर्मंस की है तब हैं यह पोले ना कि नई जी इंडिया की टीम भी जंबाबे से खेलिए जाके तो हलकी टीम से कहली हम जीए तो हमारे चैनल सबस्क्राइब कर लें और बेल आइ हमारी छोड़ी सी वीडियो को लाइक कर दिया करें अल्ला हाफेज